अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ Urdu पढ़ते हैं। तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे Hisa Grammar में से कुछ, तो चलें चल के देखते हैं नया क्या पढ़ना है। तो बच्चों Hisa Grammar में से जो आज हमने पढ़ना है वो है kalmay ki iqsam। आपको पता है kalmay की कितनी iqsam है और क्या क्या है? चलें मैं आपको बताती हूँ। kalmay की तीन iqsam हैं, इसम, फ़ेल, हरफ। अब देखते हैं इसम क्या है, फ़ेल क्या है और हर्फ क्या है। इसम किसी चीज़, जगह या शख्स का नाम, यानी आपका नाम, मेरा नाम, किसी इलाके का नाम, किसी शहर या किसी मुल्क का नाम या किसी चीज़ का नाम, उसको हम क्या कहेंगे? इसम। अब आगे देखते हैं फ़ेल, किसी काम का करना या होना, चाहे वो अभी हो, चाहे गुजरे हुए वक्त में हो, चाहे आने वाले वक्त में हो, किसी भी काम के करने या होने को फ़ेल कहते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, हर्फ, इसम और फ़ेल को मिलाने वाला, यानी इसम और फ़ेल को आपस में मिलाने वाले जो अल्फाज होते हैं उनको क्या कहते हैं? हर्फ। तो बच्चों आज मैं आपको बताऊंगी इसम, फ़ेल और हर्फ की तारीफ, उनकी मिसालें और कुछ सरगर्मियां जो आपकी किताब में दी गई हैं। तो चलें बढ़ते हैं और देखते हैं आज हमने क्या पढ़ना है। इसम, तो बच्चों सबसे पहले हम पढ़ते हैं इसम की तारीफ। वो कलमा जो किसी शख्स, जगह या चीज का नाम हो, इसम कहलाता है। बिल्कुल ठीक, जैसे आपका नाम, मेरा नाम, पाकिस्तान एक नाम है, आप जिस शहर में रहते हैं उसका नाम, आपके पास पाई गई चीज़ों के नाम, किसी भी चीज़, जगह या शख्स का जो नाम होता है उसको हम इसम कहते हैं। मसलन लड़का, कलम, शहर वगैरह, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो बच्चों अब देखते हैं सरगर्मी जो आपकी किताब में दी गई है। मंदरजा ज़ैल जुमलों में से इसम अलग करें। तो बच्चों हमें ये जुमले दिए गए हैं, हमने इनको पढ़ना है और इसमें से इसम को अलग करना है और आपने मेरे साथ गौर से पढ़ना है। तो चलें शुरू करते हैं। पहला जुमला है किताब मेज पर है। अब जल्दी से देखें इसमें इसम कौन है? बिल्कुल ठीक, किताब। किताब एक चीज है और उसका नाम है किताब। और मेज, हम इसको अलग से करके लिखेंगे। ठीक हो गया, किताब और मेज, ये दो इसम थे, यानी दो चीजों के नाम थे, एक का नाम किताब और एक का नाम मेज। अब बढ़ते हैं अगली मिसाल की तरफ। कौवा काएं काएं करता है। अब इसमें इसम कौन है? बिल्कुल ठीक, कौवा। कौवा एक परिंदा है और उसका नाम है कौवा। तो कौवा इसम है, यानी एक परिंदे का नाम। तो हम कौवा को अलग करके लिख लेंगे। ठीक हो गया। चलें अगला जुमला देखते हैं। अली कराची में रहता है। अब बच्चों गौर से जुमले को पढ़ें और देखें इसमें इसम कौन है और कितने इसम हैं। बिल्कुल ठीक, इसमें दो इसम हैं, एक अली और दूसरा कराची। तो चलें इसको अलग से करके लिख लेते हैं, अली एक लड़के का नाम है और कराची एक शहर का नाम है। ठीक हो गया बच्चों, इसमें दो इसम थे, हमने उन्हें अलग करके लिख लिया। चलें अगला जुमला पढ़ते हैं। अफजल किताब पढ़ता है। अब गौर से पढ़ें और मुझे जल्दी से बताएं इसमें कितने इसम हैं। बिल्कुल ठीक, दो। एक तो अफजल जो कि एक लड़के का नाम है और वो क्या पढ़ रहा है? किताब, जो कि एक चीज का नाम है। तो बच्चों हम इसको अब यहाँ पे अलग से करके लिख लेंगे। अफजल, ठीक है, और अगली चीज क्या थी? किताब। किताब एक चीज है जिसका नाम है किताब। ठीक हो गया बच्चों, हमें दिए गए थे कुछ जुमले जिनमें से हमने इसम को अलग करके लिखना था। तो बच्चों ये थी इसम की तारीफ, उसकी मिसालें और आपकी किताब में दी गई सरगर्मी। चलें अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्या करना है। बच्चों इसम के बाद कलमे की दूसरी क्या किस्म है? बिल्कुल ठीक, फेल। तो चलें फेल की तारीफ पढ़ते हैं। वो कलमा जिसमें काम का होना, करना या सहना पाया जाए फेल कहलाता है। यानी जो काम आप करते हैं, मैं करती हूँ या कोई और करता है, किसी काम का होना, करना या सहना जिस भी ज़माने में पाया जाए उसको फेल कहते हैं। मसलन पढ़ा, लिखा, खाया वगैरह, कोई भी काम बच्चों उसको क्या कहेंगे? फेल। तो चलो बच्चों बढ़ते हैं अपनी सरगर्मी की तरफ। मंदरजा ज़ैल जुमलों में से फेल अलग करें। हमें कुछ जुमले दिए गए हैं, हमने उनमें से फेल अलग करने हैं, बिल्कुल उसी तरह जैसे हमें जुमले दिए गए थे और हमने इसम अलग किए थे। तो चलें जुमलों की तरफ बढ़ते हैं। लड़के क्रिकेट खेलते हैं। अब लड़के क्या खेलते हैं? क्रिकेट। और क्रिकेट खेलना क्या है? एक काम, फेल। तो चलें इसको अलग से करके लिखते हैं। खेलते हैं। ठीक हो गया बच्चों, चलें अब देखते हैं अपना अगला जुमला। अली स्कूल जाता है। अब इसमें काम क्या हो रहा है? स्कूल जाना, यानी वो जाता है, एक काम करता है। तो हम किसको अलग करेंगे? जाता है को। बिल्कुल ठीक, अली स्कूल जाता है। बिल्कुल ठीक हो गया। अगला जुमला देखते हैं। हिना कपड़े धो रही है। हिना कौन सा काम कर रही है? कपड़े धो रही है। कपड़े धोना एक काम है ना, तो यहाँ पे फेल क्या होगा? धो रही। ठीक हो गया बच्चों, आप मेरे साथ साथ दर्ज करते रहें अपनी कॉपी में। धो रही। ठीक हो गया। अगला जुमला देखते हैं। हामिद ने तस्वीर बनाई। हामिद क्या काम कर रहा है? बिल्कुल ठीक, हामिद तस्वीर बना रहा है। तो तस्वीर बनाना क्या है? फेल। अब हम इसको अलग करके लिख लेंगे।
तस्वीर बनाई। तो बच्चों, ये तो थे जुमले जो हमें दिए गए थे, हमने उनमें से फेल को अलग करके लिख लिया। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं kalmay की आखिरी किस्म को। बच्चों, kalmay की तीन iqsam थी, इसम, फेल और आखिरी क्या है? हर्फ। तो चलें हर्फ की तारीफ पढ़ते हैं। वो कलमा जिसके अपने कोई मायने ना हो, बल्कि वो इसम और फेल को आपस में मिलाने के काम आए, हर्फ कहलाता है। यानी इसम और फेल को जोड़ने के लिए जो अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं उनको हम क्या कहते हैं? हर्फ। मसलन से, ने, को, के, पर, मैं, लिए वगैरह वगैरह। ठीक हो गया बच्चे, ये वो अल्फाज हैं जो इसम और फेल को जोड़ने के काम आते हैं। अब बढ़ते हैं आपकी किताब की दी गई सरगर्मी की तरफ। मंदरजा ज़ैल जुमलों को हर्फ लगाकर मुकम्मल करें। यानी हमें कुछ जुमले दिए गए हैं, मगर इस बार हमने हर्फ अलग नहीं करने, हमने हर्फ लगाकर उनको मुकम्मल करना है। तो चलें पढ़ते हैं जुमलों को। अहमद डैश अली डैश मारा। अब कौन से हर्फ लग सकते हैं? सोचें जुमले को मुकम्मल करने के लिए। बिल्कुल ठीक, अहमद ने अली को मारा। तो बच्चों यहाँ पे ने और को हर्फ है। ठीक हो गया। अगला जुमला देखें, दूध डैश चीनी मिलाओ। आप गौर से जुमले को सुने और सोचें क्या लग सकता है, कौन सा हर्फ लगेगा? बिल्कुल ठीक, दूध में, में क्या है? हर्फ। दूध में चीनी मिलाओ। ठीक हो गया। चीनी मिलाना एक फेल है और दूध एक इसम है। अब उन दोनों को मिलाने के लिए हमने हर्फ का इस्तेमाल किया, में। ठीक हो गया। चलें बढ़ते हैं अगले जुमले की तरफ। बिल्ली चूहे डैश पीछे दौड़ी। अब यहाँ पे क्या आएगा? बिल्ली और चूहा इसम है, पीछे दौड़ना फेल है। अब इन दोनों को जोड़ने के लिए कौन सा हर्फ लगेगा? बिल्ली चूहे के पीछे दौड़ी। तो देखा बच्चों किस तरह इसम को फेल से मिलाने के लिए हमने इन हर्फ का इस्तेमाल किया और जुमलों को मुकम्मल किया। तो बच्चों ये थी kalmay की तीन iqsam, इसम, फेल, हर्फ। मुझे यकीन है आपको अच्छे से समझ आई होगी और आपने समझ के बाकी की सरगर्मियां हल भी कर ली होंगी। तो मुझे दें इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।